कि नमश्कार मैं अनिल शर्मा आपका एक पार्फी से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कॉमर्स भाइपाटक सर्वें आज इंटर्नल सोर्स ओफ रिक्लूट्मेंट के बारे में हम उसके एड्वांटेजिस और डिसड्वांटेजिस के बारे में आपको इससे पहली जो आपने वीडियो देखी है उसमें मैंने इंटर्नल सोर्स ओफ रिक्लूट्मेंट के बारे में कम्प्लीट आपको डिस्क्रिप्शन दिया ठीक है अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो को देखने से पहले पिछली वीडियो को चलू देखे ठीक है उसके बाद पिछली वीडियो में हमने इसक्रिया कि इंटर्नल सोर्स ओफ रिक्लूट्मेंट के एक कंपनी को क्या एड्वांटेजिज है और क्या डिस एड्वांटेजिज है तो पहला जो हमने डिस्कस करना है ओँआ एड्वांटेजिज आफ इंटर्नल सोर्स जैसे कि आपको बताया हमें ने कि इंटर्नल सोर्स मतलब शिव में पहले से जो लोग काम कर रही है घ्रशिटल की जो लोग काम कर रही है उनही में से व्यात्यों को सिर्च करना इसके लिए 10 тот करसे एक था ट्रांस्वर्ड और दूसरा अख्रा आपका प्रोमोशन ठीक है बात तो पहली बात पहला है दिस्पे डिसकस कर सकता हूँ वो है मोटिवेशन फोर इंप्लोईज मैंने अभी अभी बताया है कि प्रोमोशन इस हो जो है तूल और इंटर्डर सोर्स और रिक्विटमेंट जब हम इंप्लोईज को प्रोमोट करते हैं प्रोमोशन देते हैं तो उसका स्टेक्टर स्टेक्चर बढ़ जाता है उसका लिविंग स्टेक्टर बढ़ जाता है हमने प्रोमोशन दिया एक व्यक्ति को ठीक है और उस एक व्यक्ति को प्रोमोशन से उसके साथ में काम करने वाले दस व्यक्तियों के लिए वो मोटिवेशन की बात भी होगी कि फ्यूचर में जब वह अच्छा काम करेंगे हर अल़ से नहीं हमें बिए तर लोली का हमेong एक अच्छी कउश्ट दी जा सकती है हम भी जो है एक अच्छे रावर्म काम कर सकते हैं हमारा लिए इंच टेंडर भी जो है बढ़ सकता है ठीक है तो तो इतना का यह समझ में आ गया होगा दूसरा इसका उससे बड़ा फाइदा है सिलेक्षण एंड्ड्रेश्मेंट की प्रोसेस दोच सिंप्लिफाई हो जाती है सिंप्लिफिकेशंस ऑफ सिंसेरे के बार हैं देखी आप जानते हैं सबसे पहरे रेक्लिप्रमेंट करने ऐबाद ậnस प्राम् सिलेक्शेर करके सिलेक्शन के लिए टीम इठाई जाती है टेस्ट करवाए जाते हैं टेस्ट के बाद हिए इंटर्वाइण के लीजाते हैं हमें बहुत सारे लोगों से स्क्रीड लोगों को छत्नी करना पड़ता पड़ता है जो कि एक लमभी प्रोशेस जो एक टाइप प्रोश्स है ज्योंगि और कोष्वी प्रोश लेकिन जब company internal source of recruitment से बर्ती करती है employees को लेती है तो इस process में से नहीं जाना पड़ता, simply वो उस व्यक्ति को जानती भी है उसकी working capacity के बारे में भी वो knowledge रखती है हमें क्या करना है उसको promotion नहीं है या किसी व्यक्ति को transfer करना तो selection and placement दोनों की जो process है उसमें बहुत ज़्यादा simplification हो जाता है तो इसके इलावा जो third benefit by company को कह सकता हूँ tool of training टूल of training training देने का अभी एक अच्छा tool है internal recruitment कैसे क्योंकि जो हम transfer करते हैं एक employee को दूसरे एक department से दूसरे department पर ठीक है या promote करते हैं उन्हें higher job पर तो हम उन्हें पहले से ज्यादा challenging job करने के लिए बोल रही है ठीक है जब promotion करते है इस पैसले और transfer करते हैं मार्णों पर चेर दिपार्टमेंट से marketing department पर उन्हें transfer किया है तो हम उसको दूसरे जोग का भी experience दे रहे हैं जो की एक training camp रहेगा employees के लिए तो हम कैसे सकते हैं एक टूल भी है इसके लिए training के लिए उसके बाद चोथा फाइदा ही हो रहाएगा फोर्ट फाइजस्टमेंट और अजस्टमेंट और अजस्टमेंट और अजस्टमेंट और स्टाफ यदि आपकी फॉर्म और स्टाफ है उसमें ज्यादा employees है तो आप उसे इस ब्रांच से दूसरी ब्रांच के टास्टम करतोंगे तो इससे क्या होगा कि जो और स्टाफ ब्रांच है उसका स्टाफ कम हो जाएगा और जो अंदर स्टाफ ब्रांच है उसका स्टाफ पुरा हो जाएगा तो दोनों तर इकोनोमिकल देखिए ना सेलेक्शन दिलेना ना इंटर्व्यू मीटिंग बिठानी ना आपने किसी तरह के स्पेस्मिश्ट को बुलाना ठीक है आपने जस्ट क्या करना है अपने ही इंप्लोई को परच्छना है कि कौन उस जोग के लिए लायर है और आप ट्रांसफर और प् क्या दिस अबांटेजिंज भी हैं, इस इडिस आड़श्ट आप ऑफ इंटर्ण सोर्स, इंटर्ण सोर्स के दिस अड़श्ट क्या है इसके लोड्स कंपनी को क्या है ठाहिं के यह होने दिसक्ष करना है wilderness ना रे सिंच्य जब हम इंटर्ンド सोर्स से सब्रक्रभू हों प्रेश टैलेंग्स को फ्रेश मी नहीं आता पामões कैसे ह। चिअ कि दिखने निए नहीं एक उतना माद में सब्सक्राइब और ही जिस्तित increased Reduce the scope of fresh talent जो नए विप्पी है वो इसमें नहीं फरमें आ सकते और वो नया नहीं आपाते तो नहीं केकलोजिक के साथ हम नहीं चलपाते नहीं रोगों के विजारों के साथ नहीं चलपाते नहीं एनर्जी हमारे पास नहीं आपाते तो यह एक्टर ऐसे क्या हो जाता है हमारा लोस होता है इस केस को ठीक है दूसरा Employees May Become Lethargic Employees May Become Lethargic अर्थात इसका मतलब क्या हुआ बई जिन लोगों को पहले ही यह पता है कि हमें हटाया नहीं जाएगा यह आपड़ा में हमारे प्रमोशन करेंगे हमें आटाया तो जाएगा नहीं फर्म नहीं आएगे नहीं तो सब्सक्राइग करो या ना करो तो इस तरह से यह सोच के जो रोस होते हैं वह रैधर्टिक हो जाएंगे और इसका लोस को क्या करना पड़ेगा वहन करना पड़ेगा ठीक है इसके गरावा कि इन प्रिक्ता इन्कम्प्लीट सोर्स है यहां से हम केवल उनिके इंप्रोस को ले सकते हैं जो हमाले पास एकसे से या लिकी यहींहीं तो इसके पास existing employees नहीं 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 है, तो इसलिए हम कह सकते हैं, कि यह क्या है, उसके बाद competition का भाव नहीं नहीं रहता, split off, competition, helper, जो competition की, competition उतरा में इसलिए लोग आए, ठीक है हमें उसे अच्छा करणा है, हम senior है, कोई बात नहीं हमें भी इससे अच्छा करके दिखाना है, और ना यह बहरता है, इसके अंदर की हमें आदिया जाएगा, competition का भाव विल्कुल खतम हो जाता है, यह भी चाहरा है, इसको लोग इसमें रहेगा, ठीक है, इसके productivity भी इंडियूस हो जाती है, में reduced productivity, वही बात फिर आ जाती है, कि इंडियूस बन जाते हैं, आलसी बन जाते हैं, तो वो काम करके राजी नहीं होते हैं, जिसके कारण फरम में productivity काम हो जाते हैं, यानि कि जितनी production होनी चाहिए, उतनी production नहीं हो पाती, इसका फरम को क्या करना उठाना पता है, लोग सत उठाना पता है, आज के लिए इतना ही दन्यवाद, उमिल करता हूँ, यह चीज़े समझ में आ गई होगी, एक्टियल सोंस के बारे में डिस्कूस करेंगे अगले वीडियो में, धन्यवाद,